Hello friends, ये देखिए आज एक हमारे सामने सिस्टम आया ठीक होने। ये है थिंक सेंटर और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, एक display की आ रही है। इसको ऑन करके देखते हैं। देखिए इस तरीके से beep de raha hai। अब हम चेक करेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। फैन चल रहा है, सिस्टम ऑन हो रहा है, लेकिन स्क्रीन पे हमारे कुछ नहीं है और नम लॉक की लाइट भी नहीं आ रही। continuous beep है और ना ही स्क्रीन पे कुछ है और ना ही कीबोर्ड पे कुछ है। अब हम इसको प्रॉब्लम को रेक्टिफाई करते हैं, प्रॉब्लम क्या है। ओके, सबसे पहले हम इसको ऑफ करेंगे। ऑफ करने के लिए डायरेक्ट पावर कॉर्ड भी निकाल सकते हैं और नहीं तो इसके पावर बटन को 30 सेकंड के लिए प्रेस करेंगे। ये हमारा CPU off हो गया है। अब हम इसको ट्रबल शूट करेंगे। ये दो रैम्स हैं। अब हम इस प्रॉब्लम को ट्रबल शूट करेंगे। ये दो हमारे पास रैम है। पहले हम वन बाई वन इसको चेक करेंगे। पहले मैं एक रैम निकाल रहा हूँ, ये वाली रैम है, लेफ़्ट साइड वाली रैम निकाल रहा हूँ। ये मैंने निकाल लिया है। ये लॉक्स हैं दोनों, लॉक को नीचे को प्रेस करना है तो हमारी रैम बाहर आ जाएगी। अब मैं इसको ऑन करके देख रहा हूँ, ये मेरा ऑन, लेकिन अब भी इसकी वही सिचुएशन है, ये कंटिन्यू beep de raha hai। ओके, अब मैं दोबारा से इसको ऑफ करता हूँ। पहले मैंने लेफ़्ट वाली रैम निकाली थी, अब मैं राइट साइड वाली रैम निकाल के लेफ़्ट वाली जो निकाली थी उसको वापस से लगाऊंगा, क्योंकि हमें एक एक रैम करके चेक करना था। दोस्तों रैम लगाने से पहले ही ये कट ज़रूर मैच कर लेना और लॉक्स को ठीक से लगाना। उल्टी रैम लग गई तो ये ख़राब भी हो सकती है। ये कट देखो, ये एक साइड छोटा कट है, एक साइड बड़ा है। ऐसी रैम में भी है, एक कट छोटा है, एक कट बड़ा है। मैं इसको सेट करता हूँ कट मैच करके। दोस्तों मैंने लेफ़्ट वाली रैम लगा दी है, राइट वाली अभी निकली हुई है। अब मैं चेक करूँगा इसको और ये मेरा CPU चल गया है और मेरा स्क्रीन भी ऑन हो गया और मेरे कीबोर्ड पे नम लॉक की लाइट भी आ गई। दोस्तों इसका मतलब ये सेकंड वाली रैम जो मेरी थी इसमें प्रॉब्लम है। मैं इसको साफ़ करके इरेज़र की हेल्प से वापस लगाऊंगा, फिर दोबारा चेक करूंगा। अगर बीप नहीं आती तो इसको लगा दूंगा, नहीं तो इसको चेंज करूंगा। इसको साफ़ कर लेते हैं। दोस्तों ये मैंने सेकेंड रैम साफ़ करके वापस लगा दी है। अब मैं इसको ऑन करके देखता हूँ क्या सिचुएशन है। मेरा CPU on हो गया, बट मेरी नमलॉक की भी लाइट आ गई है और सिस्टम भी ऑन हो गया।